So hello everyone, welcome back to our channel, इस वीडिये मा बात करने वाले हैं Tata Motors की new vacancy के बारे में तो आप सभी को बता देंगे Tata Motors की तरब से work hiring ओर ये 2023 के लिए जिसके लिए all over India से कोई भी fresher candidate apply कर सकता है तो पूरी information इस वीडिये मा आप सभी को provide कराएंगे कि कौन apply कर सकता है, कैसे आप apply कर सकते हैं selection process क्या रहेगा, qualification criteria क्या रखा गया है तो पूरी information के लिए वीडियो को last तक आप ध्यान से जरूर देखें ताकि आप सभी को पूरी information मिल पाए वीडियो पसंदा है तो वीडियो को like share करके चैनल को subscribe करने ताकि future में भी आप सभी को इसी तरीके की job update मिलती रहे तो आप चलते हैं update की तरफ और आप सभी को पूरी information देते हैं तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं यह वीकिंसी आपकी Tata Motors 2023 के लिए निकाली गई है और यहाँ पे कोई भी इसके लिए online apply कर सकता है उनके वारे में information दे गई है कि कौन-कौन सी post यहाँ पे सामिल रहने वाली है जैसे कि customer support associate हो गया, assistant manager हो गया, plant supervisor हो गया, accountant, graduate trainee, engineer in the workshop, security charts यहाँ पे इस तरीके से security voice की weekends निकाली गई है अगर मैं बात करूँ eligibility criteria के तो यहाँ पे आप सभी को बता दें कि apply करने के लिए बात करेंगे आपकी age limit के बारे में तो यहाँ पे जो भी candidate इसके लिए apply कर रहा है उनकी कम से कम 18 साल होनी चाहिए या इससे जादा होनी चाहिए वो ही candidate इसके लिए apply कर सकते हैं अगर बात करें education qualification की तो यहाँ पे minimum जो qualification candidate की होनी चाहिए वो होनी चाहिए 12 path यहां इसके हलाबा अगर आप graduate हैं पोस graduate हैं तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं यहां पे experience की कोई जरुवत नहीं है फ्रेशर candidate भी इसके लिए apply गा सकते हैं तो यहां पे recruitment drive जो रहने वाली है वो fresher candidate के लिए भी रहने वाली है अप पे scale की बात कर लेते हैं तो यहां पे आपको minimum expected salary की अगर बात करें तो 30,000 के अप्रोक्स आपको minimum salary मिल जाती है और maximum जाएगे आपकी 56,000 पर month यह depend करेगा आपकी qualification experience के उपर कि अगर आपके पास जितनी ज्यादा qualification जितना ज्यादा experience उतनी ज्यादा आपको salary यहां पे मिलेगी अब बात कर लेते हैं selection process की तो यहां पे आप सभी को बता दें कि इस frequency के लिए दो stage होते हैं यहां पे apply करने के लिए इस recruitment में सबसे पहला stage होता है interview और जब आप interview को qualify कर लेते हैं तो आपका होता documentation इसके अलावा application fees की बात आती है क्योंकि maximum आपने वहाँ सारे recruitment drive देखे होंगे विचिस में आपको application fees पे करनी होती है बड़ यहां पर कोई भी application fees नहीं आप किसी भी category से ब्लॉंग करें आप free of cost इसके लिए apply कर सकते हैं कैसे apply करना है तो यहां पर कुछ process भी आप सभी को बताएगा है कि जो भी interested or eligible candidate रहेंगी वो Tata Motors की official recruitment website पर जागर Tata Motors के लिए online apply कर सकते हैं आप सभी को बताते हैं कि इसके लिए cable online ही apply कर सकते हैं और अभी कि यहां पर date भी आप सभी को clear की गई है कि यहां पर 25 मार्स तक आप apply कर सकते हैं पर यह date extend भी हो सकती है और date extend हो जाती है तो आप इसकी official website बेस आखके visit कर लें जिससे कि आपको clear हो जाए कि हाँ date extend हो चुकी date 9 February 2023 से start हो चुकी और last date जो आपकी रहेगे वो 25 मार्स 2023 है बड़ी आपकी date extend हो सकती है जैसा कि मैंना already आपको clear कर दिया है date of interview भी तक announce नहीं की गई है बड़ जैसे announce होगी आप सभी को यहां पर update दे दिया जाएगा और यहां पर कुछ important links आप सभी को दिगी है online apply करने की link notification application download करने की link तो online apply करने के लिए screen पर दिखरी website को google में search करें आगे का process आपको बताते हैं सबसे पहले आप जो भी device यूज़ करें चाहिए आपके पास mobile, laptop और desktop और यहां पर आपको type करना रहेगा study4dreams.in तो यह website जैसे आप search करेंगे सबसे उपर आपको एक result मिलेगा study4dreams, learn4future फर्स्ट वाली जो link आपको दिखरी है, इसी link पर आपको click करना हुआ, जैसे आप इस पर click करेंगे तो कुछ इस तरी की website के interface आपकी सामने open होता है इसमें सबसे पहले आप देखेंगे Tata Motors डारेक्ट भरती 2023, तो यहां पर यह notification आपको मिल जाता है इनकेस अगर आपको यहां पर नहीं भी मिलता है, तो right side में top में एक search का button दिया गया है, जहां पर आप Tata Motors सर्च कर सकते हैं तो Tata Motors जैसे ही search करेंगे, तो अब तक जिसके जितने भी recruitment आए हैं, वो सबी recruitment आपको यहां पर दिखा देगा तो first वाला जो notification आपको दिख रहा है, जिसमें Tata Motors डारेक्ट भरती 2023 आपको दिख रहा है, आपको इस पर ही click करना होगा जैसे ही आप इस पर click करेंगे, इसके detail notification बाला page आपकी सामने उपर हो जाता है, जिसके details already मैंने आप सभी के साथ share कर दी है, फिर भी अगर आपको कोई doubt and query है, तो आप यहां पर confirm कर सकते हैं जब आप इस page को नीचे scroll down करेंगे, तो यहां पर आपको online apply करने की link आपको मिल जाएगी, click here for apply online form, तो first of all जो link आपको दिख रही है, आपको इस पर click करना हो, आप वाली link पे जैसे ही आप click करते हैं, तो आप Tata Motors की official recruitment website पे redirect हो जाते हैं, जहां पर जो भी vacancies निकले हैं, वो सब भी vacancies आपको दिखा देगा, सबसे उपर आप देख सकते हैं, opportunities, बेदवस तो इस तरीके से आपको option देखने के लिए मिल जाता है, साथी में यहां पर आप अपना keyword डाल के भी अपना job search कर सकते हैं, यह जैसे कि आपको clear हो कि मुझे इसी field में job चाहिए, इसी department में चाहि अगर उस department में कोई भी vacancy होगी तो आपको यहां पे तोग कर देगा, इसके अलावा यहां पर तीन option आपको दिये जाते हैं, job title, location and company, तो तीन हो में आप देख सकते हैं, job title यहां पे आपको दिख रहा है, location आप यहां पे देख सकते हैं, साथी में company देख सकते हैं कि कौन सी हो गया, तो जहां आपको apply करना और जिस post के लिए आपको लगता है कि मैं perfect हूँ, मेरी qualification criteria इससे match खाती है, आपको किवल उसी post के लिए apply कर देना है, जैसे कि यहां पे देख सकते हैं, senior manager की vacancy निकली ही है, यह इसके architecture की vacancy निकली ही है, तो जिसके लिए भी आप चाते हैं, आप इसके लिए apply कर सकते हैं, जैसे कि यहां पे executive payroll की vacancy निकली है, अगर आपको लगता है कि आप इसके लिए apply कर सकते हैं, आपके qualification criteria से match होता है, तो simple आपको इस पे click करना है, तो जैसे आप इस पे click करेंगे, इसका एक page आपकी सामने open हो जाएगा, जिसमें इसकी details होँग कि यहां पे आप graduate होनी चाहिए, commerce में और MBA आपके पास होना चाहिए, finance में, इस तरीके से work experience वगएरा भी आप सभी को दिखा देगा, तो पूरी detail यहां पे check कर सकते हैं, experience की बात करें, तो 2-6 साल का experience आपको होना चाहिए, भासा की बात करें, तो हिंदी और English आपको आनी च sign-in कर देंगे, but अगर यहां से first time apply कर रहे हैं, तो यहां पे create an account का option आपको मिलता है, आपको इस पर click करना है, तो जैसे आप click करेंगे, कुछ इस तरीके का interface यहां पे open हो जागा, जहां पे आपको कुछ अपनी basic details होते हैं, वो fill करके अपना account यहां पे create कर सकते हैं, बहुत simple type का form आपके सामने उपन होता है, जिसमें कुछ basic details ही आपकी चाहिए होती है, जैसे कि आपका email address होगे, आपका first name, last name और आप कौन सी country से belong करते हैं, वो आपको पूछा जाता है, और इसके बाद आपका account होता है, वो create हो जाता है, और create हो जाता है, तो create होने के बाद दोबा job code number भी आपको दिखा देगा, साथी में जो पूरी details है, वो आप से भी को दिखा देगा, तो यहाँ पर जो अपना resume रहेगा, वो आपको upload करना है, साथी में जो भी आपके documents रहेंगे, वो यहाँ पर upload करने होंगे, फिर आपके आते है, यहाँ पर profile information हो गया, previous work experience हो गया, व study आप डालेंगे, जैसे finance में अगर आपने किया है, तो आप यहाँ पर finance यहाँ पर enter कर देंगे, फिर institute name आप से पूछा जाएगा, और यहाँ पर course आपका complete कब हो गया था, वो date यहाँ पर select करेंगे, और इससे क्या करेंगे, इस तरीके से add कर देंगे, यहाँ पर save कर कि किस तरीके साब आपने जो भी details फिल की है, वो profile में कैसे enter हुई है, इसके अराव यहाँ पर save and apply का option है, इसे click करने के बाद आपका जो form बनने का procedure है, वो complete हो जाता है, in case अगर आपको status देखना है, तो यहाँ पर आपको options मिल जाते हैं, तो यहाँ पर अपनी profile पर visit करना है login कर लेना है, जिसमें email ID and password enter करके, आप यहीं पर आजाएंगे और यहाँ पर option पर आप click करेंगे, तो my profile job alert and setting पर आके, यहाँ पर जो भी जिस post के लिए आप apply कर चुके हैं, उन सभी post का status यहाँ पर check कर सकते हैं, कि अभी status के चल रहा है, आपका application form solid listed हुआ है या नहीं सकते हैं, and I hope complete details इस वीडियो मां आप सभी को मिल गई होंगी, और यहाँ पर आपको clear कर दूँ कि Tata Motors के लिए apply हने का one and only यही procedure होता है, इसी दरीके से आपको apply करना होता है, आप solid listed होते यह नहीं होते, यह depend करता है, आपके qualification and experience के उपर बाकी का procedure यही रहता है, तो I hope वीड पाल के लिए वस इतना है, so thank you for watching, जाहिन जावार